असलाम वारेकम स्टूडेंट वेलकम तो माई यूटिव चैनल आज हमारा गुरूप तेरी का टॉपिक चल रहा था उसके अंदर हम लोगों ने पिछले लेक्शन में जैड ओवर एंजड पढ़ा था अब जैड ओवर एंजड का ही एक सबसेट है जिसके अंदर किस टाइप क यहां पर जो एंड के साथ रियली प्राइम होगी यहां पर जो एंड के साथ राइलिटिव लिप्रायम का मतलब कि यह है कि उन दोनों का ग्रिटस्ट कॉमन डिवाइजर जो उख़गा स्टुडेंट वह फो वन होगा ठीक है अब हमें यह देखना है के यह इसके अंदर किस टाइब के अलिमेंट आएंगे हम कहांपर एक्सामपल लेते हैं अगर हम N रख लेते हैं अगर हम N रख रहें जी 5 5 रख लें तो Z over 5 Z के अंदर किस टाइब के अलिमेंट इसके उपर इस तरह multiplication का sign लगा हुआ है इस सेट के अंदर किस टाइब के अलिमेंट आएंगे इसमें ऐसी क्लासिज आएंगी जो पिलॉंग करती होंगी Z over N Z से जब इसका इस 5 के साथ 1,5 के साथ Greatest Common Divisor Find किया रहेगा तो वो 1 आएगा यानि के इसमें ऐसे ऐलिमेंट होंगे अगर हम 1 को देखें 5 के साथ 1 और 5 का अगर हम Greatest Common Divisor निकालें तो वो हमारे पास क्या आता है 1 ही आता है इसका मतलब इसमें 1 की क्लास तो आईगी 2 और 5 का Greatest Common Divisor निकाला जाए तो वो भी 1 ही आता है इसका मतलब हमारे पास 2 भी आएगा इसी तरहां से अगर हम 3 को देखें 3 और 5 का अगर हम Greatest Common Divisor निकालें तो वो भी हमारे पास 1 ही आता है इसका मतलब 3 की क्लास भी आजाएगी इसी तरहां से अगर हम 4 का निकालें 4 और 5 का Greatest Common Divisor भी हमारे पास 1 ही आता है इसका मतलब 4 की क्लास भी आएगी और हमें पता है Z over NZ में अगर हम Z over 5Z लिखते जड़ अगर 5Z लिखते तो उसके दर कौन कहां से लेकर कहां तक element जाने थे 0 की class, 1 की class, 2 की class, 3 की और 4 की class तक जाने थे तो हमें Z over 5Z में सही elements देखने हैं कि कौन कौन से इस set के कौन कौन से elements हैं जो 5 के साथ relatively prime है वो ही हम इस set में लिखेंगे students देखें 0 और 5 तो relatively prime नहीं है 1 और 5 था हमने 1 लिखा, 2 लिखा, 3 लिखा और 4 ये relatively prime थे इस set के अंदर ये elements आगए students अब हम और example लेते हैं अगर हम N की value रख लें 6 तो Z over 6Z में कौन कौन से आजाएंगे G elements के Z over N, Z, K वो elements आएंगे जो 6 के साथ relatively prime होंगे 1 तो होता ही है 6 के साथ relatively prime लेकिन 2 और 6 का greatest common divisor तो हमारे पास नहीं होगा 1 बलकि वो 2 होगा इसी तरह 3 और 6 का भी greatest common divisor 3 होगा और 4 और 6 का भी greatest common divisor 1 नहीं होता है और 5 और 6 का greatest common divisor 1 होता है इस वज़ा से यहां पर 5 आ जाएगा बस यहीं इसके अंदर elements आएंगे students इस तरहा के elements इस set में होते हैं अब हमने यह चेक करना है यह set जो है यह हमारे पास किसी binary operation के under group है के नहीं इसको हमने group चेक करना है under multiplication students under multiplication यह हमारे पास कि अगर आप लोगों ने और यह हमारे पास under multiplication group होता है यह बात अपने mind में रखें z over and z जो है यह under multiplication group है और यह abelion भी है ग्रूप and also abelion also abelion group b भी है यह students जब भी अब आप लोग अपने माइंड में एक बाद रखनी है जब भी Z over NZ की बात आईगी तो ये अंडर एडिशन ग्रूप होगा जब Z over NZ के उपर इस तरह से स्टेरिक लगा होगा तो वो अंडर मल्टिप्लिकेशन के ग्रूप होगा ठीक है और इसके अंदर किस टाइप क पर Z over NZ के एलिमेंट्स लिखें तो उसके एलिमेंट्स होते हैं 0 के क्लास, 1 की क्लास, 2 and up to 6, N-1 की क्लास इसी तरह अगर हम Z over NZ स्टेरिक के लिखें तो उसके अंदर आते हैं जो इसके relatively prime होगा यानि के ऐसी क्लासे आती हैं जो Z over NZ में से ही होती है जब A का N के साथ हम लेते हैं relatively prime, the greatest common divisor तो किसके एकल आता है वन के आपस में कहतना है relatively prime होते हैं यह हमारे पास इसेट और यह दोनों ही हमारे पास groups हैं किस binary operation के अंडर Z over NZ जहें इंडर addition के और Z over NZ स्टेरिक जो है इंडर multiplication के हमारे पास group होता है और दोनों abelion groups भी हैं यह अंडर addition और multiplication तो अब जाहेस आप में लिखा हो या ना लिखा हो आप कोई पता होना चाहिए जो है यह यह इंडर अडिशन है जो है यह यह अंडर मल्टिप्लिकेशन अबीलियन ग्रूप्स हैं और इसमें किस टाइब की अलिमेंट्स है यह भी हमने देख लिया और पूछा रहे हैं इसके कितने ऐलिमेंट्स आएंगे तो था मिद्स कुछाड़ मत उसके लिए है इसके हैं आइसा यह जो आइलर 5 फंक्शन कहते हैं वो एक मशीन के तोर पर काम करती है जो सारे के सारे के सारे रियुटिकली प्राइम निमबर्स निकाल देती है वो हम करेंगे नेक्स लेक्चर में स्टुएंट्स हमारी नेक्स लेक्चर देखेगा और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी